तुझे देखे मेरी आंखें। हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study with engineer Suhail में। तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि सुबह हमारी 10 बजे क्या चल रही है साथी, क्लास चल रही है हमारी, किसकी साथी, हमारी क्लास चल रही है history की, UPSSSC PET की, ठीक है। तो दोस्तों उसी पर ही दोस्तों आज हम लोग बात करने वाले हैं। दोस्तों आज हमारी क्लास होगी लगभग दोस्तों पांचवी, ठीक है। हम लोग चार क्लासेस पढ़ चुके हैं ऑलरेडी दोस्तों history में, ठीक है। तो आज पांचवी क्लास है जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों मौर्य साम्राज्य के बारे में, ठीक है। तो चलिए दोस्तों क्लास स्टार्ट करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, सभी लोग दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन जरूर दबा दीजिए दोस्तों, क्योंकि मैं ऐसे ही UPSSSC PET से रिलेटेड वीडियो दोस्तों रोज लेकर आ रहा हूँ, ठीक है। और आपका सिलेबस कंप्लीट करवाने की जिम्मेदारी भी ली है मैंने, ठीक है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं हम लोग मौर्य साम्राज्य। अगर दोस्तों हम बात करते हैं मौर्य साम्राज्य की, ठीक है, तो मौर्य साम्राज्य की सबसे पहले बात आती है दोस्तों, हर किसी साम्राज्य की किसी ना किसी ने दोस्तों क्या रह करी होती है, स्थापना, ठीक है। तो इस प्रकार ही दोस्तों मौर्य साम्राज्य की भी स्थापना की होगी। और वो दोस्तों मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की होगी दोस्तों, वो की है दोस्तों आपकी चंद्रगुप्त मौर्य ने, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य ने। तो मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की है, चंद्रगुप्त मौर्य ने। क्लियर है बात दोस्तों? हर एक फैक्ट से रिलेटेड हर एक चीज दोस्तों आपकी यहाँ पर कंप्लीट कराऊंगा मैं, और गारंटी दोस्तों आपसे वादा करता हूं कि दोस्तों आपका यहाँ से कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, ठीक है, history से। और इंडियन नेशनल मूवमेंट इसके जस्ट बाद दोस्तों हम लोग शुरू कर देंगे कंप्लीट कराने के बाद। और इंडियन नेशनल मूवमेंट में दोस्तों ज्यादा दिन नहीं लूंगा, 7 से 8 दिन लूंगा और इंडियन नेशनल मूवमेंट आपका क्लियर करवा दूंगा मैं, ठीक है, ठीक है। अब चंद्रगुप्त मौर्य दोस्तों नाम आया, ठीक है। तो चंद्रगुप्त मौर्य दोस्तों जैसे ही नाम उठता है तो आपके दिमाग में दोस्तों एक बात आ जानी चाहिए, वो बात दोस्तों क्या थी, चंद्रगुप्त मौर्य ने एक पुस्तक लिखी थी साथी, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य ने एक पुस्तक लिखी थी, बता दीजिए कौन सी लिखी थी चंद्रगुप्त ने, बताइए भाई, बताइए भाई कौन सी पुस्तक लिखी थी। अच्छा, एक पुस्तक लिखी थी दोस्तों चाणक्य ने, तो चाणक्य ने दोस्तों बताइए कौन सी लिखी थी। इस प्रकार से ही दोस्तों आपसे मैं क्वेश्चन पूछा करूंगा हमेशा, ठीक है। और चाणक्य था कौन भाई, चाणक्य था कौन, तो चाणक्य था चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री। तो यहीं से दोस्तों आप लोग एक क्वेश्चन और बनाएंगे चाणक्य, ठीक है, चाणक्य। तो चाणक्य कौन था दोस्तों, चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री था, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य का कौन था, चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री, ठीक है। इस प्रकार से रिलेट करते हुए हर एक चीज को पढ़ेंगे और आप दोस्तों कॉपी में अपने जरूर नोट करेंगे हर एक चीज जो भी मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। जरा सी भी दोस्तों मुझे भूल चूक नहीं चाहिए, इतनी बात आप लोग याद रखिएगा। और इनकी पुस्तक का नाम दोस्तों क्या था, इनकी पुस्तक का नाम था अर्थशास्त्र, ठीक है। इन्होंने एक बुक भी लिखी थी दोस्तों, बुक जिसका नाम दोस्तों क्या था, अर्थशास्त्र, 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 जिसका संबंध दोस्तों किससे था? जिसका संबंध था दोस्तों आपका राजनीति से। क्लियर हुई बात? एक एक चीज समझ में आ रही है? अच्छा, चंद्रगुप्त जो थे आपके वो थे जैन धर्म के, ठीक है। चंद्रगुप्त कौन थे? जैन धर्म के अनुयायी थे, ठीक है। तो धर्म लिख लीजिएगा आप, और लिख लीजिएगा किस धर्म के थे दोस्तों? जैन धर्म के अनुयायी। जैन धर्म के कौन थे भाई? अनुयायी थे, ठीक है, अनुयायी चंद्रगुप्त, ठीक है। चंद्रगुप्त कौन थे भाई? जैन धर्म के अनुयायी थे। और इन्होंने क्या किया था? इन्होंने भद्रबाहु से जैन धर्म की शिक्षा ली थी। अब जो शिक्षा भी ली होगी इन्होंने, तो इन्होंने दोस्तों शिक्षा किससे ली थी? इन्होंने शिक्षा ली थी जैन धर्म की, ठीक है, जैन धर्म की शिक्षा, ऐसा करके लिख लीजिए, जैन धर्म की शिक्षा इन्होंने किससे ली थी? भद्रबाहु से, ठीक है। किससे? भद्रबाहु से इन्होंने क्या की थी? जैन धर्म की शिक्षा ली थी, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में दोस्तों आपका कौन आया था? जल्दी बताइए कौन आया था? सेल्यूकस निकेटर आया था, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में कौन आया था? सेल्यूकस निकेटर, ठीक है। ऐसे करके लिखिएगा, दरबार में आया, दरबार में आया, तो कौन आया था भाई दरबार में? चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था आपका सेल्यूकस निकेटर, ठीक है, Seleucus Nicator, Seleucus Nicator Chandragupta Maurya के दरबार में आया, ठीक है। और जो कौन था चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में? सेल्यूकस निकेटर आया। और किसने भेजा था दोस्तों? मेगस्थनीज को भेजा था, ठीक है, राजदूत मेगस्थनीज को भेजा था, ठीक है। तो सेल्यूकस निकेटर ने दोस्तों इनके जो राजदूत थे, राजदूत, इनके राजदूत कौन थे दोस्तों? मेगस्थनीज। सेल्यूकस निकेटर के राजदूत कौन थे दोस्तों? मेगस्थनीज। इन्हें दोस्तों भेजा था दरबार में, ठीक है, मेगस्थनीज। सेल्यूकस निकेटर ने, ठीक है, सेल्यूकस निकेटर में चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में किसको भेजा था भाई? मेगस्थनीज को भेजा था, जो कौन थे दोस्तों? राजदूत थे किसके? सेल्यूकस निकेटर के। क्लियर हुई बात सभी को, ठीक है। अब मेगस्थनीज जैसे ही आपके दिमाग में नाम आएगा तो आपके दिमाग में दोस्तों एक बात आनी चाहिए, कौन सी? मेगस्थनीज ने दोस्तों एक पुस्तक लिखी थी, ठीक है, इन्होंने एक बुक लिखी थी, उस बुक का नाम कोई बता सकता है? पहले ही क्लास में मैंने बताया था, उस बुक का नाम क्या था? इंडिका। मेगस्थनीज ने एक पुस्तक लिखी थी, उस बुक का क्या नाम था भाई? इंडिका नाम था, ठीक है। क्या नाम था भाई? इंडिका नाम था, ठीक है। क्या नाम था? इंडिका। अच्छा, मौर्य राजवंश का जो दोस्तों पीरियड रहा, मौर्य राजवंश का जो पीरियड रहा वो भी आप लोग लिख लीजिए। मौर्य राजवंश का पीरियड क्या रहा था भाई? वो रहा था दोस्तों मौर्य राजवंश, यहीं पे लिख लीजिएगा पीरियड, ठीक है, 323 से एक सौ चौरासी ईसा पूर्व तक, ईसा पूर्व तक, ठीक है। इनका जो पीरियड रहा साथी वो ये रहा, ठीक है, 323 से एक सौ चौरासी ईसा पूर्व, ठीक है। अच्छा, मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त को दोस्तों क्या कहा जाता था? दो, दो नामों से और जाना जाता था, किसमें? मुद्रा राक्षस में। तो वो भी दोस्तों यहीं पे लिखिएगा, मुद्रा राक्षस। मुद्रा राक्षस में चंद्रगुप्त दो नामों से और जाना जाता था। एक था दोस्तों आपका बृहशल और दूसरा क्या था दोस्तों? कुलहीन, ठीक है, क्या था? कुलहीन। इन दो नामों से और जाना जाता था चंद्रगुप्त को, ठीक है। इन दो नामों से और आपका जाना जाता था किसको भाई? चंद्रगुप्त को, मुद्रा राक्षस में। क्लियर है मेरी बात? अब दोस्तों हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, जो दोस्तों हमारा पैट में दोस्तों पूछा जाएगा मौर्य राजवंश के बाद, क्या वो है दोस्तों आपका बिंदुसार, अशोक, अशोक, ठीक है। तो टॉपिक डालिएगा दोस्तों इसमें भी आप क्या, अशोक, अशोक, ठीक है। अशोक के बारे में अब हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो अशोक के बारे में दोस्तों अब हम लोग देखेंगे, ठीक है भाई। तो चलिए अशोक के बारे में पढ़ते हैं। अशोक कौन था दोस्तों? अशोक था बिंदुसार का उत्तराधिकारी, ठीक है। तो पॉइंट बना के लिखेंगे बिंदुसार का उत्तराधिकारी, बिंदुसार का उत्तराधिकारी, उत्तराधिकारी कौन था? अशोक था। उत्तराधिकारी अशोक महान, इसे अशोक महान कहा जाता था, ठीक है भाई। अशोक महान हुआ या था, ठीक है। तो बिंदुसार का जो उत्तराधिकारी था वो अशोक महान था, ठीक है। और इसने क्या किया था दोस्तों? इसने राजगद्दी पर बैठने से पहले अशोक अवंती का राज्यपाल था जी, ठीक है जी। राजगद्दी पर दोस्तों बैठने से पहले ही जो अशोक था वो कहाँ था? अवंती का राज्यपाल था। तो गद्दी पर बैठने से पहले अशोक क्या था भाई? अवंती का राज्यपाल था, अवंती का राज्यपाल था, अवंती का राज्यपाल था, ठीक है। कौन? अशोक, ठीक है। सांची का बौद्ध स्तूप किसने बनवाया था दोस्तों? उस दिन मैंने आपको बताया था, तो किसने बनवाया था? अशोक ने बनवाया था। तो अशोक से रिलेटेड जितने दोस्तों फैक्ट आप निकाल सकते हैं वो निकालिए और उसके जरिए से क्या कीजिए, आप रिवीजन भी कीजिए, ठीक है। बात किसकी चल रही है भाई? अशोक की, ठीक है। बात किसकी चल रही है? अशोक की। तो अशोक ने क्या किया? सांची का बौद्ध स्तूप, ठीक है। क्या था भाई? सांची का बौद्ध स्तूप, सांची का बौद्ध स्तूप, ठीक है। किसने बनवाया था भाई? अशोक ने बनवाया था, अशोक। किसने बनवाया था? अशोक महान। तो आपसे पूछ ले कि सांची का बौद्ध स्तूप किसने बनवाया था, तो आप कहेंगे किसने? अशोक महान ने सांची का बौद्ध स्तूप बनवाया था। क्लियर है मेरी बात? किसी को किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत, कोई परेशानी?
सबको समझ में आ रहा है? चलिए, अशोक के अभिलेख थे भाई, एक सौ चौदह शिलालेख इन्होंने लिखे, जिसमें महत्वपूर्ण कौन था? स्तंभ लेख और गुहा लेख, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखते हैं प्रमुख भारतीय शासक तथा उनकी उपाधियां, ठीक है। प्रमुख भारतीय शासक तथा उनकी उपाधियां, तो हम एक अलग से दोस्तों पेज खोल लेते हैं जिसमें दोस्तों हमें थोड़ा सा जगह स्पेस ज्यादा मिल जाए, ठीक है। एक पेज अलग से हम लोग ओपन कर लेते हैं। यहाँ लिखते हैं हम क्या, प्रमुख भारतीय शासक तनकी तथा उनकी उपाधियां, ठीक है। प्रमुख भारतीय शासक, प्रमुख भारतीय शासक तथा उनकी उपाधियां, ठीक है। प्रमुख भारतीय शासक तथा उनकी उपाधियां। क्लियर है बात? बात क्लियर है सभी को? चलिए, <clears throat> प्रमुख भारतीय शासक तथा उनकी उपाधियां, तो एक तरफ लिखेंगे आप भारतीय शासक और दूसरी तरफ लिखेंगे क्या, उनकी उपाधियां, ठीक है। तो यहां पर लिख लीजिएगा एक तरफ शासक और एक तरफ लिख लीजिएगा क्या, उपाधियां, शासक और उपाधियां, ठीक है। क्या लिखेंगे, शासक और उपाधियां। चलिए ठीक है, तो क्या लिखा, शासक और उपाधियां। तो पहले लिखेंगे हम लोग बिंदुसार, बिंदुसार। ये चीजें दोस्तों आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। जो भी चीज करवाऊंगा मैं उसको याद रखेंगे, क्योंकि कोई भी चीज दोस्तों बेवजह की फालतू की चीज नहीं होगी, ठीक है। तो इनकी उपाधि क्या थी, अमित्रघात। इन्हें क्या कहा जाता था, अमित्रघात के नाम से भी इन्हें जानते थे लोग, ठीक है। क्या नाम से, अमित्रघात के नाम से। किसे, बिंदुसार को। दूसरे नंबर पर दोस्तों हम लोग बात करते हैं किसकी, अशोक। दूसरे नंबर पर हम किसकी बात करते हैं, अशोक की। तो अशोक को क्या नाम से जानते थे, देवनापी और प्रियदर्शी, ठीक है। किस नाम से, देव नामपी और प्रियदर्शी, प्रियदर्शी। क्लियर है भाई? बहुत बढ़िया तरीके से दोस्तों आपको करनी है history कंप्लीट, पांच नंबर का सवाल है, ठीक है। चलिए फिर है आपका समुद्रगुप्त, समुद्र गुप्त। तो समुद्रगुप्त को दोस्तों किस नाम से जानते थे? तो समुद्रगुप्त को दोस्तों जानते थे कृतांत और परशु, ठीक है। कृतांत, कृतांत और परशु, क्लियर है भाई, कृतांत परशु। चलिए समुद्रगुप्त के बाद दोस्तों आपके आप लिखेंगे चंद्रगुप्त प्रथम, ठीक है। चंद्रगुप्त प्रथम क्वेश्चन डायरेक्ट दोस्तों यहां से बनेगा UPSSSC PET में। चंद्रगुप्त प्रथम, इन्हें क्या कहा जाता था भाई? महाराज धीराज, ठीक है, महाराज धीराज इन्हें कहा जाता था, महाराज, महाराज धीराज, ठीक है, महाराज धीराज इन्हें कहा जाता था। क्लियर है भाई मेरी बात? चंद्रगुप्त प्रथम हो गए, फिर इसके बाद चंद्रगुप्त द्वितीय आएंगे, ठीक है, चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय। इसकी पीडीएफ टेलीग्राम पर भेज दूंगा, तो सभी लोग टेलीग्राम पर जुड़ जाएं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, ठीक है। तो चंद्रगुप्त द्वितीय को क्या कहा जाता था भाई? विक्रमादित्य। ये बहुत फेमस क्वेश्चन है, विक्रमादित्य, ठीक है। चंद्रगुप्त द्वितीय को क्या कहा जाता था? विक्रमादित्य कहा जाता था। अच्छा, बात करते हैं हम लोग किसकी? हर्षवर्धन की। हर्षवर्धन, तो हर्षवर्धन को दोस्तों क्या कहते थे? शिलादित्य। क्या कहते थे भाई? शिलादित्य कहा जाता था, शिलादित्य। हर्षवर्धन को क्या कहा जाता था? शिलादित्य कहा जाता था। बात करते हैं भाई किसकी? कनिष्क की, ठीक है, बात किसकी करते हैं भाई? कनिष्क की। तो कनिष्क को दोस्तों क्या कहते थे? देवपुत्र, ठीक है, कनिष्क को कहा जाते थे देवपुत्र। तो सभी को क्लियर हुआ? सभी को दोस्तों क्लियर हो क्या बात कही मैंने? बिंदुसार, ठीक है, तो बिंदुसार को दोस्तों क्या कहते थे? अमित्रघात की उपाधि थी, ठीक है, बिंदुसार को। अशोक की अगर हम बात करते हैं तो अशोक को क्या कहते थे भाई? देवनामपी और प्रियदर्शी। समुद्रगुप्त की बात करते हैं तो इन्हें कहते थे कृतांत और परशु। चंद्रगुप्त प्रथम को क्या कहते थे? महाराज धीराज। चंद्रगुप्त द्वितीय को कहते थे विक्रमादित्य। और हर्षवर्धन को क्या कहते थे भाई? शिलादित्य। और कनिष्क को कहते थे भाई देवपुत्र। दोस्तों यहाँ से UPSSSC PET में क्वेश्चन बनने के बहुत ज्यादा चांसेस हैं, ठीक है, UPSSSC PET में दोस्तों आपका पांच नंबर का ये पार्ट है दोस्तों history वाला, ठीक है, कितने नंबर का है दोस्तों? history वाला पांच नंबर का पार्ट है। और यहीं से दोस्तों क्वेश्चन आपको बनता हुआ दिख जाएगा कहीं ना कहीं से। और आपको जो मैं बता रहा हूँ इंडियन नेशनल मूवमेंट, ठीक है, तो यहाँ से दोस्तों पांच नंबर का आना है। और स्टैटिक जी के दोस्तों आपको पता ही है सभी को, शाम को चल रही है दस नंबर की क्लास दोस्तों पांच बजे। और दोस्तों संडे है आज, और आज आपकी दोस्तों पूरी कोशिश करूंगा दोस्तों आपकी आठ बजे, ठीक है, आज पूरी कोशिश करूंगा दोस्तों रात में आपकी आठ बजे, रात में दोस्तों आठ बजे या शाम को पांच बजे, जैसा भी होगा दोस्तों मैं कम्युनिटी टैब पर बताऊंगा आपको, आपकी ग्राफ और टेबल की क्लास लगा दूं, ठीक है, ग्राफ एंड टेबल, ठीक है, जो आपकी बीस मार्क्स की क्लास है, तो सबसे बड़ी क्लास दोस्तों आपकी ये होगी ग्राफ और टेबल की, ठीक है, रात के आठ बजे हो सकता है दोस्तों आज मैं आपकी लगा दूं, जैसा भी होगा कम्युनिटी टैब पर मैं आपको लोगों को बता दूंगा, ठीक है, क्लियर हुई बात। एक क्वेश्चन यहाँ पर और बनता है कि अशोक का कौन सा शिलालेख सबसे लंबा है? तो दोस्तों ये क्वेश्चन आता है तो आप लिख लीजिएगा अशोक का सातवां शिलालेख, अशोक का सातवां शिलालेख शिलालेख सबसे लंबा है, या सातवां शिलालेख सबसे लंबा है। अशोक का सातवां शिलालेख सबसे लंबा है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब हम लोग देख लेते हैं दोस्तों कि प्रमुख राजवंश, उनके संस्थापक और उनकी राजधानियां। ठीक है, प्रमुख राजवंश और उनके संस्थापक और उनकी राजधानियां। ठीक है, हो सकता है पूछ ले आपसे, छोड़ना कुछ भी नहीं है दोस्तों, है नहीं, छोड़ना आपको कुछ भी नहीं है, क्योंकि कहीं से भी पूछ सकता है आपका। ठीक है, चलिए तो हम लोग यहाँ पर एक पेज ऐड कर लेते हैं दोस्तों, यहाँ पर हम लोग करते हैं। ठीक है, प्रमुख राजवंश, संस्थापक और राजधानियां, टॉपिक डाल लीजिएगा प्रमुख राजवंश, प्रमुख राजवंश, संस्थापक और उनकी राजधानी। ठीक है, राजधानी, क्लियर है। चलिए तो एक तरफ लिखिएगा राजवंश, जैसे अभी लिखिया था राजवंश, एक तरफ लिखिएगा दोस्तों संस्थापक, और एक तरफ लिखिएगा मेरे दोस्त राजधानी। ठीक है, राजधानी। बहुत अच्छी तरीके से दोस्तों हर एक चीज को करना है हमें। ठीक है, कोई दिक्कत किसी चीज में नहीं आनी चाहिए। लो ड्रॉ मार दिया मैंने सीधा इसी से ही। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले दोस्तों आप लोग लिखिए हर्यक वंश। ठीक है, हर्यक वंश। अच्छा, ये आपका चंद्रगुप्त वाला वंश है, हर्यक वंश है, शिशुनाग वंश है, ठीक है, और दोस्तों आपके पौल वंश है, ये सब किसमें आते हैं दोस्तों? ये सब आपके आते हैं मगध राज्य में। ठीक है, किसमें आते हैं दोस्तों? मगध राज्य में आते हैं। ठीक है, तो हर्यक वंश है दोस्तों, इनके संस्थापक कौन थे? बिंबिसार। कौन से संस्थापक? बिंबिसार। हर्यक वंश का संस्थापक कौन था? डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा तो आप क्या कहेंगे? बिंबिसार संस्थापक थे। और इनकी राजधानी कौन सी थी भाई? इनकी राजधानी थी राजगृह। ठीक है, इनकी राजधानी क्या थी? राजगृह थी। ठीक है, नेक्स्ट दोस्तों कौन सा है? मौर्य वंश। ठीक है, अभी बताया ही है मैंने आपको मौर्य वंश के बारे में। मौर्य वंश तो यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है, इसलिए मैं करवा रहा हूँ। तो मौर्य वंश के संस्थापक कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य थे संस्थापक। और इनकी राजधानी दोस्तों कौन सी थी? आप सभी को पता होनी चाहिए, पाटलिपुत्र। पाटलिपुत्र थी इनकी दोस्तों राजधानी। ठीक है, फिर दोस्तों तीसरे नंबर पर हम लोग ले लेते हैं शुंग वंश। ठीक है, ये सब इसी में ही आते हैं मगध राज्य में, शुंग वंश। तो शुंग वंश के संस्थापक कौन थे दोस्तों? पुष्पमित्र शुंग। ठीक है, मैंने बताया भी है आपको प्रीवियस क्लास में, पुष्पमित्र शुंग। ठीक है, और इनकी राजधानी दोस्तों कौन सी थी? इनकी राजधानी भी थी पाटलिपुत्र। इनकी राजधानी भी कौन सी थी भाई? पाटलिपुत्र थी। ठीक है, उसके बाद दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे शुंग वंश के बाद सातवाहन वंश। ठीक है, सातवाहन वंश, सातवाहन वंश दोस्तों आपको सुना सुना लग रहा होगा अगर आपने क्लास सुनी होगी तो। सातवाहन वंश के संस्थापक कौन थे भाई? सिमुक थे। और इनकी राजधानी कौन सी थी भाई? प्रतिष्ठान, प्रतिष्ठान इनकी क्या थी? राजधानी थी, ठीक है। चलिए सातवाहन वंश के बाद दोस्तों आप लोग गुप्त वंश, ठीक है, गुप्त वंश। तो गुप्त वंश के संस्थापक कौन थे भाई? बताया था मैंने आपको कौन थे? श्री गुप्त थे, गुप्त वंश के संस्थापक, ठीक है। और इनकी राजधानी क्या थी? पाटलिपुत्र, ठीक है। इनकी राजधानी क्या थी? पाटलिपुत्र, ठीक है। इनकी राजधानी भी क्या थी? पाटलिपुत्र थी। चलिए नेक्स्ट दोस्तों देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट है दोस्तों आपका वर्धन वंश। वर्धन वंश, तो वर्धन वंश दोस्तों इनके संस्थापक थे आपके पुष्यभूति, ठीक है, पुष्यभूति, पुष्यभूति दोस्तों क्या थे? संस्थापक थे। और इनकी राजधानी थी थानेश्वर, थानेश्वर, ठीक है। इनकी राजधानी क्या थी? थानेश्वर इनकी राजधानी थी। उसके बाद दोस्तों आता है आपका गहड़वाल, ठीक है, गहड़वाल। तो गहड़वाल के दोस्तों कौन थे भाई संस्थापक? कौन थे भाई बताइए? चंद्रदेव, चंद्रदेव। आप नोट करते रहिएगा, ठीक है, साथ में नोट करते रहिएगा भैया, चंद्रदेव। और इनकी राजधानी थी कन्नौज। इनकी राजधानी क्या थी? कन्नौज थी, ठीक है। तो गढ़वाल के बाद दोस्तों कौन है आपके? पल्लव वंश। तो पल्लव वंश के दोस्तों संस्थापक थे आपके सिंह विष्णु, सिंह विष्णु पल्लव वंश के संस्थापक। इनकी राजधानी थी कांचीपुरम, ठीक है, कांचीपुरम इनकी राजधानी थी, ठीक है। उसके बाद दोस्तों पल्लव वंश के बाद आपके आते हैं राष्ट्रकूट, राष्ट्रकूट। तो राष्ट्रकूट की दोस्तों संस्थापक थे दंती दुर्ग, दंती दुर्ग थे, ठीक है। क्वेश्चन बहुत बार आया हुआ, स्टार लगा लीजिए, ठीक है, दंती दुर्ग। और इनकी राजधानी थी मान्यखेट, ठीक है। इनकी राजधानी क्या थी भाई? मान्यखेट। चंद्रगुप्त मौर्य ने दक्षिण भारत की विजय भी दोस्तों प्राप्त की थी, ठीक है। कहाँ थे? दक्षिण भारत की विजय भी इन्होंने प्राप्त की थी, ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य ने। तो दोस्तों ये मैंने क्या बताया आपको, प्रमुख राजवंश, संस्थापक और क्या बताई मैंने उनकी राजधानी है, ठीक है। तो दोस्तों आप उम्मीद करता हूँ UPSSSC PET की दोस्तों क्लासेस आप सभी को अच्छी लग रही होंगी। अगर दोस्तों आप सभी को क्लासेस पसंद आ रही हैं तो दोस्तों सभी लोग चैनल को जरूर दोस्तों सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें दोस्तों। और दोस्तों मैं इसकी पूरी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर भेज दूंगा, जो कुछ भी बचा कुचा होगा तो आप टेलीग्राम पर आपको पता लग ही जाएगा पीडीएफ के जरिए, ठीक है। तो आप सभी लोग दोस्तों टेलीग्राम को ज्वाइन कर ले, डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दे रखा है मैंने, ठीक है भाई, वहां जाकर आप सभी लोग जुड़ जाइए और मिलते रहिएगा दोस्तों। और दोस्तों यहीं पर हम लोग दोस्तों आज की क्लास को कंप्लीट करते हैं दोस्तों मौर्य वंश की, ठीक है। तो आप सभी लोगों से दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।